Hello welcome you guys, this is Akash Mule. आप सभी का स्वागत है LearNext Nursing YouTube channel पे। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं हम लोग RRB, okay, railway recruitment board, जो कि बहुत दिनों से हम लोग इंतज़ार कर रहे थे। ओके, जो एडवर्टाइजमेंट आ चुकी है, डिटेल एडवर्टाइजमेंट। ओके, हमने बोला था कि लगभग 9 या 10 तारीख को डिटेल एडवर्टाइजमेंट आ सकती है, तो आप देख सकते हो डिटेल एडवर्टाइजमेंट आ चुकी है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की। तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने बात की थी कि कितनी वैकेंसी निकलने वाली वगैरह, तो यहाँ पे थोड़ी इंपॉर्टेंट बातें हम लोग कर लेते हैं। syllabus क्या रहने वाला है, age, eligibility, scheme of examination, okay, and GNM candidate को एक्सपीरियंस लगेगा क्या या नहीं लगेगा, ये सब कुछ ये वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो आप कि ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होने वाले 17 अगस्त से, ओके, और लास्ट डेट कौन सा है, 16 सितंबर, ओके, रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक आप फॉर्म भर सकते हो। ये आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है। ओके, उसके बाद आ, क्या करना पड़ेगा कि जो भी मॉडिफिकेशन विंडो, करेक्शन विंडो 2 दिन के लिए खुलेगा, 17 सितंबर से लेके सॉरी सत्रह सितंबर से लेके 26 सितंबर तक, लगभग 10 दिन के लिए ये मॉडिफिकेशन विंडो खुला रहेगा। ठीक है, अगर कुछ मॉडिफिकेशन करना है तो मैं यही बोलूँगा, जब भी आप फॉर्म भर रहे हो अच्छे से पढ़ाई करके, अच्छे से डिटेल एडवर्टाइजमेंट पढ़ के ही फॉर्म भरना। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा, गलत नहीं भरना है। ओके, अब यहाँ पे देख सकते हैं कि डाइटिशियन की पोस्ट है, ओके, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, ओके, यहाँ पे नर्सिंग सुपरिटेंडेंट का मतलब होता है स्टाफ नर्स, और रेलवे में नर्सिंग सुपरिटेंडेंट को स्टाफ नर्स बोला जाता है या नर्सिंग ऑफिसर ही बोला जाता है। ओके, ध्यान में रखना, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट नहीं तो आप कुछ अलग समझ लोगे। ओके, ये लेवल 7 के हिसाब से सैलरी रहेगी, चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये का आपका बेसिक बनेगा इनिशियल पे। इसमें T A D A, H R A, nursing allowance, washing allowance पकड़ेंगे तो लगभग नब्बे हज़ार आपकी सैलरी चली जाएंगी। ओके, तो यहाँ पे आपका जो एज कितना रहेगा, आपको मैक्सिमम एज मिनिमम 20 दिया है, मैक्सिमम 43। ओके, टोटल वैकेंसी आप देख सकते हो 713 वैकेंसी है। तो इसका मतलब है कि जो लोगों की एज ख़त्म हो चुकी है, जो लोग नॉर्सेट नहीं दे पाते थे, ओके, या कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो बंदों के लिए बहुत बढ़िया मौका है। यहाँ पे आप 43 इयर्स, जो अपर एज ओपन के लिए आप 43 इयर्स तक फॉर्म भर सकते हो। ओके, ओपन के अगर कैंडिडेट हो, क्योंकि नॉर्सेट में आप देख सकते हो ओनली 30 इयर्स, ओके, उसके बाद आप एग्ज़ाम दे ही नहीं पाते हो।
तो यहाँ पे आरआरबी आपको और एक मौका दे रहा है, आपका पुशअप लगाओ, आपका बेस्ट दो, 43 इयर्स तक आप लोग यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। ओके, ये सबसे बड़ी बात है। ये 713 वैकेंसी आ रही है, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट या नर्सिंग ऑफिसर, स्टाफ नर्स एक ही है। ओके, उसके बाद यहाँ पे मलेरिया इंस्पेक्टर की पोस्ट काफ़ी अच्छी है, 126 आपकी पोस्ट है। फार्मासिस्ट की यहाँ पे 246 वैकेंसी आपको दिख रही है। ओके, ठीक है, और लैब रेडियोग्राफर की अच्छी पोस्ट है, देन लेबोरेटरी असिस्टेंट की अच्छी पोस्ट है। ऐसे टोटल मिला के आप देख सकते हो सात हज़ार सॉरी तेरह सौ छिहत्तर आपको पोस्ट यहाँ पे दिख रही है। ओके, यहाँ पे उन्होंने थ्री तीन साल का एज एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन दिया है कोविड की वजह से। Okay, upper age limit included age relaxation three years. Okay, one time दिया है कोविड नाइन्टीन की वजह से। ओके, क्योंकि रेलवे का एग्ज़ाम काफ़ी पाँच छः सालों के बाद आ रहा है। तो यहाँ पे अभी इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन हम लोग देख देख लेते हैं। जो भी आपका एलिजिबिलिटी रहेगा सब कुछ बता दूंगा यहाँ पे मैं। ओके, तो एज का आपका जो रहेगा ये क्या है आपका अपर एज लिमिट आपका एक एक पच्चीस का रहने वाला है, तब तक आपकी फोर्टी थ्री इयर्स होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि लास्ट डेट। ओके, ठीक हो गया। देन उसके बाद यहाँ पे बोला है निगेटिव, एग्ज़ाम में निगेटिव मार्किंग है, जो आप पेपर देने वाले हो उसमें निगेटिव मार्किंग है, there will be negative marking one third marks, हर एक रॉन्ग आंसर के लिए आपके वन थर्ड मार्क कम हो जाएंगे। ओके, यानी zero point three three marks आपके रिड्यूस हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे टोटल मार्क्स हर एक रॉन्ग आंसर के लिए। ओके, उसके बाद यहाँ पे बात करेंगे हम कि हाँ, जो आप फॉर्म भरोगे आपका सिग्नेचर रहेगा कैंडिडेट का, यहाँ पे लिखा है should be uniform and identical, यानी अच्छा होना चाहिए, signature must be running handwriting में होना चाहिए, नॉट इन ब्लॉक और कैपिटल। ओके, ध्यान में रखना ये ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। फोटो के नीचे जो सिग्नेचर रहेगी या जो सिग्नेचर अपलोड करोगे वो इस तरीके से रहना चाहिए, नहीं तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। ओके, ठीक है। देन उसके बाद उन्होंने आ, क्या दिया है, यानी हेल्पलाइन नंबर दिया है। फॉर्म भरते टाइम पे कुछ भी दिक्कत आ रही है आपको तो ये ईमेल आईडी है और ये फ़ोन नंबर है। ओके, यहाँ पे वर्किंग डेज़ में आप फ़ोन करके पूछ सकते हो या मेल करके पूछ सकते हो, जो भी आपको दिक्कत आ रही है उससे रिलेटेड। ओके, अभी नेक्स्ट यहाँ पे बोला है कि नेशनलिटी सिटीज़न, ये तो सबको पता है, आप पढ़ सकते हो। हाँ, ये एज लिमिट आपने ध्यान में रखना है, इसके हिसाब से आप फॉर्म भरना है। ओके, जो आठवां नंबर का पॉइंट है यहाँ पे देख सकते हो। ओके, तो सॉरी यहाँ पे lower and upper age limit यहाँ पे दी है। ओके, तो वो आपको ध्यान में रखना है। Lower and upper age limit जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, लास्ट डेट आपका ये रहने वाला है। तो हम 20 से 43 इयर्स का देख लेते हैं। इसमें लोअर ये रहेगी, अपर आपकी अगर ओपन ई डब्ल्यू एस से तो ये रहने वाली है, O B C N C L है तो ये रहने वाली है, यानी 79 के तक आप जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो वाले भर सकते हैं। ये ओपन वाले 82 तक, ओके, ये नॉट बॉर्न आफ्टर, ओके, तो यहाँ तक जो कैंडिडेट है 20 साल वाले वो भर सकते हैं। Then S C S T candidate के लिए 77 ईयर्स तक, ओके, तो इस तरीके से आपको दिख सकते हैं अपर एंड लोअर। उसके बाद एज रिलैक्सेशन भी दिया है। एज रिलैक्सेशन आपके एस सी एस टी के लिए 5 साल का और रिलैक्सेशन मिल जाएगा आपको और, ओके। देन उसके बाद ओ बी सी के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन, ओके, जो नॉन क्रीमी लेयर के अंडर। बाकी एक सर्विसमैन ये वगैरह आप पढ़ लेना, ओके, ठीक है, ये हो गया। देन आपको ध्यान में रखना है कि आपको फ़ीस कितनी लगने वाली है। तो आपको फ़ीस लगने वाली है यहाँ पे अगर आप ओपन से बिलोंग करते हो, ओके, यहाँ पे, ठीक है, अगर आप ओपन से O B C and E W S से बिलोंग करते हो मेल कैंडिडेट, ओके, उनके लिए 500 की फ़ीस है, ओके, एग्ज़ाम की। उसमें से भी 400 रुपये आपको एग्ज़ाम दोगे तो आपको वापस आ जाएगी आपके खाते में, ठीक है। Then S C S T ex serviceman P W D female candidate all category के, ट्रांसजेंडर, ओके, एंड जो ई बी सी है यानी इकोनॉमिकली बैकवर्ड, इसमें ध्यान में रखना ई डब्ल्यू एस नहीं ई बी सी वाले, उनके लिए 250 की फ़ीस है। एग्ज़ाम दोगे तो पूरा 250 के 50 आपको आपके इसमें आ जाएगा एग्ज़ाम होने के बाद, ओके, ठीक है। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन रहने वाला है, ध्यान में रखना। यहाँ पे ई बी सी की डेफिनेशन अलग दी है, ई डब्ल्यू एस की डेफिनेशन अलग दी है, और ध्यान में रखना, ओके, ठीक है। जब भी फॉर्म भरोगे आपका bank name, account holder name, I F C code अच्छे से डाल देना, क्योंकि एग्ज़ाम देने के बाद अपने अपने कैटेगरी के हिसाब से आपको पैसा रिटर्न आ जाएगा आपके खाते में, ठीक है, वो हो गया। देन उसके बाद आपको ध्यान में रखने वाली बात है, एक सर्विसमैन की भी जगह है, तो एक सर्विसमैन के लिए भी बहुत सारी जगह है यहाँ पे, हम लोग बात करेंगे उसमें, ठीक है। डिसेबिलिटी वालों के लिए भी ये है। हाँ, अगर आप कहीं पे central government, P S U, state government में काम करो और आप ये फॉर्म भरना चाहते हो आरआरबी का, तो आपको एनओसी लेना पड़ेगा, ओके। ध्यान में रखना, अगर आप कोई प्रोबेशन पीरियड में हो, कुछ भी हो, आपने कहीं से स्टेट गवर्नमेंट में ज्वाइन किया, सेंट्रल गवर्नमेंट में, आपको एनओसी लेना पड़ेगा, ओके। तो बिफोर अप्लाइंग for the post. Online form भरने के पहले एनओसी का सर्टिफिकेट आपने आपके प्रेजेंट एम्प्लॉयर से ले लेना। ओके, रिक्रूटमेंट प्रोसेस किसके थ्रू रहेंगी? Recruitment process CBT, computer based test रहने वाली है, उसके आधार पे ही आपका रिक्रूटमेंट होगा। ओके, ध्यान में रखना, और कुछ ये नहीं है, no interview, nothing, only one step examination है, ध्यान में रखना। ओके, जो भी इसका डेट रहेगा, टाइम रहेगा, वेन्यू रहेगा एग्जामिनेशन का, वो आरआरबी के वेबसाइट में रहेगा या आपको मेल आ जाएगा। ओके, आप अभी तो सिर्फ ऑनलाइन फॉर्म भरना है। क्वेश्चन पेपर आपका सिंगल स्टेज सीबीटी रहेगा, 90 मिनट का पेपर रहेगा। ओके, 100 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। जो पीडब्ल्यूडी वाले हैं उनके लिए 120 मिनट मिलने वाला है। ओके, बाकी नॉर्मल कैंडिडेट के लिए 90 मिनट मिलेगा। 100 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। हर एक राइट आंसर के लिए आपको देखो चार ऑप्शन तो रहने वाले हैं यहाँ पे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहने वाले हैं, सिंगल स्टेज यहाँ पे लिखा है। ओके, तो यहाँ पे हर एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स मिलेगा, एक राइट आया तो एक मार्क्स मिलेगा, रॉन्ग आया तो 0.33 मार्क्स आपके कम हो जाएंगे। यहाँ पे आपका पेपर कैसे बनने वाला है, तो यहाँ पे ध्यान में रखना आपका पेपर बनने वाला है। सबसे पहला तो ये पूरा नर्सिंग का आपके 70 क्वेश्चन बनेंगे। ओके, 70 मार्क्स रहेंगे आपके। जनरल अवेयरनेस यानी इसमें क्या आता है कि करंट अफेयर्स, ओके, 10 रहेंगे, 10 मार्क्स के। General arithmetics, intelligence and reasoning, okay, तो इसमें पूरा aptitude, quantitative techniques, intelligence, reasoning, ये सब 10 मार्क्स के रहने वाले, 10 मार्क्स के लिए। ओके, जनरल साइंस ये सिंपल रहते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के पूरे क्वेश्चंस रहते हैं 10वीं 12वीं के। उसके दो ऐसे में से 100 नंबर रहेंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 रहेंगे, 100 मार्क्स रहेंगे। ओके, ध्यान में रखना। आ, जो भी रॉन्ग होगा उसके लिए आपके 1/3 मार्क्स आपके कम हो जाएंगे, 1/3 मार्क्स आपके कम हो जाएंगे, ध्यान में रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। पासिंग क्राइटेरिया क्या रहेगा? ओके, तो पासिंग क्राइटेरिया रहेगा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे, अगर you R E W S है तो 40%, ओके, 100 में से आपको 40 लाने पड़ेंगे। O B C and S C को 30 परसेंटेज लाने, यानी 30 मार्क्स लाने 100 में से। एस सी एस टी को 25 मार्क्स लाने हैं, सॉरी सिर्फ एस टी को 25, अ, परसेंटेज लाने हैं या प-, मार्क्स लाने हैं, ध्यान में रखना। ओके, तो यहाँ पे परसेंटेज दिया है। ओके, साथ ही साथ आपको बताओ कि जो आरआरबी की एग्ज़ाम है वो अलग-अलग, अ, क्या बोलते हैं, सेशंस में होगी। ओके, अलग-अलग सेशंस में होगी, तो यहाँ पे भी नॉर्मलाइजेशन होगा, नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला आगे दिया है, ठीक है, तो ये भी आपको समझ में आ गया।
आपको यहाँ पे आरआरबी में वन इस टू वन ही शॉर्ट लिस्ट होगा, ध्यान में रखना। ओके, सात सौ तेरह पोस्ट है तो सात सौ तेरह ही कैंडिडेट का सिलेक्शन लिस्ट लगेगा, ध्यान में रखना। ठीक है, ऐसा नहीं है कि वन इस टू थ्री वगैरह कैंडिडेट बुलाएंगे। ये भी नॉर्मलाइजेशन के लिए फार्मूला दिया है कि भाई यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन होने वाला है, क्योंकि एग्ज़ाम अगर डिफरेंट सेशंस में होगा तो नॉर्मलाइजेशन होगा। ओके, तो इसीलिए आपको जितना निगेटिव कम करोगे उतना आपको फ़ायदा होगा इसमें। ठीक है, ये हो गया। Then उसके बाद how to apply, तो यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करना है। सबसे पहले तो एडवर्टाइजमेंट अच्छे से पढ़ लो, ऑनलाइन अप्लाई करना है। यहाँ पे यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने के पहले आपका फ़ोटो कौन से साइज़ में चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में चाहिए, फ़ोटो क्लियर चाहिए, पासपोर्ट वाला। ओके, आ, ये थर्टी टू सेवेंटी के बी में चाहिए। ओके, एटलीस्ट बारह कॉपीज़ आपने निकाल के रखना है। जो अभी रिसेंटली जो आप ऑनलाइन में फॉर्म अटैच करोगे, वो जो फ़ोटो आप अटैच करोगे वो पूरा का पूरा वाइट बैकग्राउंड में चाहिए, ध्यान में रखना। ओके, उसके कम से कम बारह सेट आप निकाल के रखना, बारह, वही सेम जो फ़ोटो है वो बारह फ़ोटोज़ आपके रहने चाहिए आपके पास, ध्यान में रखना फ्यूचर रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए। उसके बाद आपकी सिग्नेचर है वो भी, उसका भी साइज़ दिया है, रनिंग हैंड राइटिंग की चाहिए, ध्यान में रखना। S C S T certificate जो भी आप पास वगैरह चाहिए ट्रेन का, तो उसके लिए रिक्वेस्ट का फॉर्मेट है नीचे पे, वो पाँच सौ के बी का आपको अटैच करना पड़ेगा, ध्यान में रखना। ऑनलाइन पी डब्ल्यू डी ये सर्टिफिकेट्स वगैरह सब आपको देखना है, ठीक है, आप पढ़ लेना। Then उसके बाद आपको जब आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे तो कौन से यहाँ पे कौन से आरआरबी के लिए अप्लाई करो वो आपको डालना पड़ेगा। यहाँ पे क्या बोला है कि advice to visit official RRB website frequently for authentic information and regular update various stage. Okay, ध्यान में रखना। तो जब आप अप्लाई करोगे तो rrb mumbai यहाँ पे सेक्शन में आ जाएंगे कौन से रीजन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। अब अगर आप महाराष्ट्र से अप्लाई करो तो rrb mumbai या उसके बाद आरआरबी यहाँ पे है मुंबई जा सकते हो महाराष्ट्र वाले कैंडिडेट। ओके, तो एक ही फॉर्म भरना है, ध्यान में रखना। Provide valid information online application जो भी भर रहे हो, ओके, एक ही इसमें आप भर सकते हो, जो जगह पे आप फॉर्म नहीं भर सकते हो उसी दिन भी मैंने बोला था, ठीक है। तो ये पूरे डिफरेंट डिफरेंट आरआरबी वेबसाइट है, ध्यान में रखना। जो भी आपके नज़दीक पड़ेगा, जहाँ पे अच्छे वैकेंसीज है वो जगह पे आप फॉर्म भर सकते हो। ऐसा नहीं कि महाराष्ट्र से तो मुंबई भर सकते हो, आप कहीं का भी ऑल इंडिया का भर सकते हो, पटना का भी भर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट महाराष्ट्र के पटना भर देते हैं या जो दूर का है वो, ओके, ऐसे, या बहुत सारे आरआरबी अजमेर है राजस्थान वाले, ओके, तो वो लोग मुंबई भरते हैं। उनको पता है कि जहाँ पे अपना अपनी कैटेगरी की जगह ज़्यादा है जहाँ पे अपनी लगने के चांसेस ज़्यादा है, ऐसे जगह पे अगर फॉर्म भरोगे तो आपका नंबर लगने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। ओके, ठीक है। जब ऑनलाइन फॉर्म भरोगे तो ये सिलेक्ट करना पड़ता है, ये ध्यान में रखना, ठीक है। जो भी मॉडिफिकेशन रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म में, वो अगर मॉडिफिकेशन करना है, वो जो आपको दस दिन का टाइम देंगे उसमें दो सौ पचास रुपये भर के आप मॉडिफाई कर सकते हो। बट अब मैं बोलूँगा ये मॉडिफिकेशन के चक्कर में रहो, फॉर्म अच्छे से पढ़ो और फॉर्म अच्छे से भर देना ऑनलाइन एप्लीकेशन। कोई पैसा भर के और से मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है। देखो एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से भर दीजिए, नहीं तो रिजेक्ट होने के चांसेस है। ओके, वो भी इम्पोर्टेंट है। Then और तो कुछ है नहीं कुछ, आ, हाँ और है कि हाँ आ गए हम लोग। Okay, this is very important, main चीज़ तो हम भूल ही गए थे। ओके, तो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की इतना सैलरी है, लोअर एज बीस है, मैक्सिमम फोर्टी थ्री ईयर्स तक आप फॉर्म भर सकते हो। देखो यहाँ पे आप G N M direct form भर सकते हो, नो एक्सपीरियंस, ज़रूरत नहीं है एक्सपीरियंस की, nothing, okay, not necessary. BSc हो डायरेक्ट भर सकते हो, जीएनएम डायरेक्ट भर सकते हो। देखो थ्री इयर्स का कोर्स ओनली पास चाहिए और बीएससी नर्सिंग इतना ही बोला है, और कुछ बोला नहीं है कि भाई आपको एक्सपीरियंस चाहिए जीएनएम के बाद या बीएससी के बाद, कुछ भी नहीं। तो जीएनएम हो बीएससी हो, आप फ्रेश हो, पास आउट हो, आपका रिजल्ट आ चुके हैं तो डेफिनेटली रिजल्ट एंड रजिस्ट्रेशन हो चुका है, ओके, वो सभी लोग ये फॉर्म भर सकते हो। ओके, रिकग्नाइज यहाँ पे वो भी नहीं लिखा है कि वो क्वालिफिकेशन, हाँ yes, obtaining qualification they can eligible for recruitment. और यानी इसका मतलब ये होता है कि आपका रिज़ल्ट आना चाहिए जीएनएम का एंड आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है तो डेफिनेटली आप एलिजिबल हो, जीएनएम हो कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं, बीएससी हो कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं, डायरेक्टली फॉर्म भर। पीबीबीएससी एमएससी के लिए तो कोई टेंशन नहीं, डायरेक्ट फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया कि जीएनएम बीएससी दोनों फॉर्म भर सकते हो। एज भी फोर्टी थ्री ईयर्स तक फॉर्म भर सकते हो। इसमें भी पाँच साल का आप S C S T and O B C के लिए थ्री इयर्स का और एज रिलैक्सेशन है। तो बेसिकली आप लोग फॉर्म भर सकते हो। जो लोग एज की वजह से जिन लोगों का चांस चला गया है, बाकी रेडियोग्राफर फार्मासिस्ट सब अपना अपना एजुकेशन देख सकते हो, उसके हिसाब से आप फॉर्म भर देना, ठीक है। सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब देख लेते हैं कि हर एक इसमें कितनी जगह है। तो यहाँ पे लिखा है, देखो हर एक आरआरबी वाइज यहाँ पे पोस्ट का नोटिफिकेशन दिया है। तो हम लोग मुंबई का देख लेते हैं मोस्टली, बाकी फिर जहाँ पे है आपके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हो जिधर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम, rrb mumbai, ओके। तो rrb mumbai में नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की जगह कितनी है? तो rrb mumbai में nursing superintendent central railway, western railway, total central railway में जगह है 84 एंड वेस्टर्न रेलवे में 49, ओके। तो इतनी आपकी नर्सिंग की वैकेंसी है। कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे ओपन के लिए 43, अ, 41, यहाँ पे 26, एससी के लिए 11, 8, एसटी के लिए 9, 2, ओबीसी के लिए 18 एंड 10, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 और 3, ओके, ध्यान में रखना। तो इस तरीके से टोटल वैकेंसी आप मुंबई के लिए 84 एंड 49, ओके। तो इसके लिए भी, इसमें भी आपको सेंट्रल रेलवे के लिए अप्लाई करो या वेस्टर्न रेलवे के लिए अप्लाई करो, ऐसा आपको पूछा जाएगा। rrb mumbai, सेंट्रल रेलवे या वेस्टर्न रेलवे। तो जहाँ पे आपकी कैटेगरी की जगह है वहाँ पे डेफिनेटली आपने अप्लाई करना चाहिए, आइदर वो सेंट्रल रहे वो वेस्टर्न रहे, ओके। तो ऐसा ज़रूरी नहीं, आप देखो आपकी कैटेगरी की कौन से आरआरबी में जगह है। अगर ऑल ओवर इंडिया आप जाना चाहते हो तो डेफिनेटली कहीं का भी आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको देखना है। और कुछ डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो, हम लोग बात कर लेंगे, ओके। बाकी पूरे फॉर्मेट है यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट के, ओके। अगर एस सी एस टी का कास्ट सर्टिफिकेट यही फॉर्मेट में चाहिए आपका, देख लो ये फॉर्मेट में है क्या। सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट ऐसा बनता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऊपर लिखा रहता है, ओके। देन ये है फॉर्मेट फॉर ओबीसी एनसीएल का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। देखो इस तरीके से यहाँ पे मेंशन चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र नहीं या government of Rajasthan, government of Delhi नहीं, यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा होना चाहिए, तभी वो वैलिड रहेगा, ध्यान में रखना, ठीक है। ये डिक्लेरेशन देना पड़ेगा ओबीसी के लिए, ओके, ठीक है। अ, ये भी आपको ओबीसी वालों को, ओबीसी जो कैंडिडेट है उनके लिए डिक्लेरेशन देना पड़ता है, ये नॉर्मल है, दे देना। देन ईडब्ल्यूएस के लिए भी ये सर्टिफिकेट रहेगा, तो ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट रहेगा आपके पर्टिकुलर स्टेट का रहेगा, अगर इस साल का निकाला हो तो चल जाएगा। Government of Maharashtra, government of Rajasthan, format same ही है, ऐसा नहीं है कि हर एक स्टेट का कुछ अलग है। ईडब्ल्यूएस जो भी निकालो वो स्टेट का भी चलेगा, सेंट्रल का भी चलेगा, लेकिन ओबीसी का एनसीएल वो सेंट्रल का चाहिए, एससी एसटी का वो भी आपका सेंट्रल का चाहिए। देख लेना अगर स्टेट का मैच करता है वो फॉर्मेट के साथ तो वो भी चल जाएगा एससी एसटी के लिए, लेकिन ओबीसी हर साल उनको निकालना पड़ता है। देन ईबीसी का सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट, ये अगर ये लगाना पड़ेगा, अगर आपको फीस में ये चाहिए। ईबीसी में कोई भी जॉब के लिए, अ, रिजर्वेशन नहीं है, सिर्फ फीस के लिए है, ठीक है। देन बहुत सारे ये वेरिफिकेशन है यहाँ पे, और ये आपको, अ, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट वगैरह दिख रहा है, तो ये सब आप देख लो। कुछ भी डाउट आ रहा है, क्योंकि अप्लीकेशन फॉर्म तो 17 से चालू हो जाएंगे, सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त से चालू हो जाएंगे, आपके पास बहुत टाइम है, अच्छे से डिटेल में एडवर्टाइजमेंट पढ़ना, और एक बार एक आधा वीडियो में लेके आ जाऊंगा इसके रिलेटेड, ओके। अब तो अगर आरआरबी का पढ़ाई करना है तो डेफिनेटली हमारा ऑल इन वन कोर्स चल रहा है LearNext Nursing का, तो प्लीज़ वो आप, अ, प्ले स्टोर से LearNext Nursing app download करिए और हमारे साथ जुड़ जाइए। इसका जो एग्ज़ाम का डेट अभी तक इन्होंने शो नहीं किया है, मोस्टली इसका एग्ज़ाम नवंबर में जा सकता है। ओके, ठीक है, होप सो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, मैक्सिमम शेयर करो। Thank you, जय हिंद।